आसलाम अलेकूम डियर स्टूडेंस आज हम पढ़ने जा रहे हैं self-pollination और cross-pollination का difference कि self-pollination क्या होती है और cross-pollination क्या होती है तो सबसे पहले तो हमें ये पदा होना चाहिए कि pollination क्या होती है pollination को जानने के लिए हम लोग जारा डायागराम की तरफ आजाते हैं flower का हमने structure बनाना सीखा था इसमें ये हमारे पास एक female part है जो के जिसको हम carpel कहते हैं और ये anthers जो होते हैं male parts होते हैं female part के ओपर pollen grains होते हैं ठीक है ये आपको pollen grains नज़रा रहे हैं stigma के ओपर ये placed होते हैं अब ये pollen grains जो है इनका transfer चाहे वो इस फूल से हो चाहे वो किसी दूसरे plant के फूल के उपर हो यानि कि इसी किसम के दूसरे पूदे के फूल के उपर हो तो इस process को हम क्या कहते हैं? पूलनेशन केहते हैं ठीक हो गया let's look at its definition, pollination, pollen grains की एक फूल से दूसरे पूल पर मुंत्कली pollination कहलाती है, pollination की two types होती है, एक होती है self-pollination और दूसरी होती है cross-pollination अब self-pollination क्या होती है, इसके बारे में हम जान लेते हैं कि अगर pollen grains एक पौदे के फूल से उसी पौदे के दूसरे फूल पर जाएं या मुंतकिल हो जाएं तो इसे self-pollination इसके एक्जाम्पल में हैं तमाटर, मटर वगारा यानि के पौदे में सेल्फ पौलिनेशन होती है और मटर में भी अब क्रॉस पौलिनेशन की तरफ मूव करते हैं कि अगर पौलन ग्रेंज एक पौदे के फूल से उसी किसम के दूसरे पौदे के फूल पर मुंतकिल हो जो है वो इस तरीके से ट्रांसफ़ रहे हैं तो इस प्रॉसस को हम क्या कहेंगे सेल्फchuनिशन गरिनेशन की फौलन से अदर ही पौलन ग्रेंज की ट्रांसफियर शंज हो रहे हैंसा से एक पौदे के पूल से घंजवार यह गौलाब के पौदे के पूल से यह उसी किसम के तरीके से understand हो गया होगा इसी के साथ मुझे दीजिये इजाज़त, thank you so much चैनल को subscribe कर दे Allah Hafiz